कि नमस्कार दोस्तों मैं आपका मित्र दीपक तनेजा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके सबसे लोगप्रिये चैनल यूर काल चक्रा मित्रों आज हम फिर एक बार श्वाश्चता दीदी के साथ बैठे हैं और आज हम जो टॉपिक पर डिस्केशन करने वाले हैं वहाई आईएस या आर्मी ओफिसर के लिए कैसे देखते हैं कुंडली में कि यह विक्ति आईएस बनेगा आर्मी अफिसर बनेगा उसके क्या क्या पैरामेटर्स एस्ट्रोजी कली होते हैं उस पर आज हम चर्चक करने वाले हैं तो आप सभी के सहयोग से मैं शाष् चर्चक कि आईएस बनने के लिए सफल होता है बनते हैं अध्रम भाब बहुत महत तो रखता है क्योंकि इससे आपका चारित्र आपका जो सबस्टेस अभर करता है आपका पॉस्ना की निरवर करता है तेट्यभाब जो है वह हिमत साहास को दरशाता है पंचम भाब आपका अपने दूसरों के ऊफर आपका कमांड कैसा रहेगा, अपने राइट डिसिशन सही समय में कैसे ले सकते हैं, यह पता चलता है, और दसम भाफ से यह पता चलता है कि अपने, आपका सेल्फ रेस्पेक्ट का जो सेंस है, वो कितना है, आपका फुद का जो मरियादा आप कितना आपका जो काम कने का इस्छा नहीं पता चलता है, आपका सफलता चलता है कौनछे रास्ते से आप क्या करेंगे कि आप income करेंगे, इंकम करेंगे, आप जो way of income पता चलता है, और एक आया सबक्रिशर बनने के लिए, बहुत जरूरी होते हैं, जो पिए मांगल जोए, शोरिय अधिकार देता है, शूरिया हिम्मत देता है और वो आत्मशक्ति को बढ़ाता है और जो मंगल वो साहस देता है, और उर्जा देता है एक जो रियल के स्टड़ी के ऊपर हम बात करेंगे कि यह व्यक्ति इस अफिसर कैसे बने और क्यों बने उनका जोती से कारण क्या है यह व्यक्ति यह जो देख रहे है यह जयमिनि लगना है और जयमिनि लगना मेल मेल शूरिया बैठा हुआ है नहीं के स्टड़ी सी बैठा हुआ है इनका अत्मकारण districtあ और वह मंगल वह जाफ होकर रहु के साथ बयखा हूआ है। अगर बात करें कहा साथ परतम बहाड भाप जो प्रत्व बहाब करते हैं修 मुझेजिया कुछ एक चुरू करते हैं अब देखेंगे पंचंप भाव का अधिपते शुक्र अपने ही बाव में भाव में वाया बैठेहर अर वह के बात्रहों और वहांपे वह दुप बना हुआ है स obtained जण गभी नवंभाव, जो भाग्य भाम भाबल को भाग्य को इतना साथ दे रहा है, भाग्य पहले को भाग्य को आपपगो पाप या के भाग्य को या रहते बैद है, और इक है जो ढंखता का राशी है तुला रासी का सम्मी अष्ण कि न थे सब्सक्री साद है है यदि शहनी एला शहनी चार्वता में भी इह राल पे लूए है और शहनी अगर छर्व में गया खहल मिंग देख भुरु इंा है और फिलिलेन जीत दिलवाता है अगर हम एकदस भाब को देखेंगे तो एकदस भाब को सामी मंगल यह उच्य पहो के अस्टम भाब में बैठा हुआ है इसका मतलब इस व्यक्ति का एकदस भाब भी अच्छा है अभी हम देखते हैं कि प्रतम भाब, तुत्य भाब, पंचम भाब, नभम भ करवाया है पता में सूरिया सूरिय मृगेशीर नक्सट्र जो मंगल का नक्षट्र उसमें है मर्कृरी इसका सामी मर्कृरी उभांप मिस्त्र है तो बैठा हुआ है तो मंगल भी अपने मीत्र ग्रह का चर्ण में बैठा हुआ हुआ है कि मंगल भी यहां पर बाली तो है ही उसके बाद हो शुटा दे रहा है इसलिए इस व्यक्ति आयस अफिसे बने इनका पर्सनलिटी है और शुरिय इनको डानमिक पर्सनलिटी प्रदान क परेंगे डाओव खριन झालने के शुरित्र एंपना तेंडन्से और अपना जडू यह जो मेंटल स्रेंग्ट है और अपना जो मैंटल स्टैंग है और बाहुञ पर्वार देखने लगना और कन्या लगना में लगना वह 11 दिगरी का है यहां पर हम अगर देखते हैं यह व्यक्तितों है वह एक इंडियान डिफेंस सर्विस में आर्मी अफिसर है बड़े उंचे उधे में हैं इनका अगर हम देखते हैं तो प्रत्थम बाप, तृत्य बाप, पंचम बाप, नभम बाप, दस्वम बाप और एकादस बाप इस इन भावों का हम आज देखेंगे कैसा है और इनका जो इंडियान डिफेंस सर्विस में ले जाने के लिए जो मुख्य दो ग्रहा है वो है सूर्य और मंगल यह दोनों ग्रहा बहुत इंपोर्टन रोल प्ले करते है हम देखेंगे कि उनका जो लगन भाप का स्वामी बुद्ध यह जाके बुद्दाधित्यय योग बना रहा है सूर्य के साथ और सूर्य उनके अपनी ही रास में बैठे हुए है अगर हम डेखेंगे कि तृत्य भाप को तृत्य भाप में राहू है जो कि तृत्य भाप और देख गणंडना, अर्श भूतिय पंदिया बधब लिए गतन है. CETU होता है पुझवद, मतलब मंगल देव dessert करता है। कि मनल के सब्सक्राइब के साथ थ्रूतिया भाब्यड़ाओता है, उनको बल मिल गया, डवल शक्ति मिल गया ऐसा मांगेजे, के तु रहने के कारण अगर पंचम भाप को देखेंगे, तो पंचम और चटे भाप को स्वामी, मतलब पंचम में शनी एक अधस भाप में बैटे हुए और पंचम भाप को ही देख रहे हैं, मतलब इनका पंचम बैटे हुए हैं दादस भाप में, और दासम बाप को स्वामी जो बोध है वो बैटे हुए है सुर्य के साथ और वो भी गुधाधित्य व बना रहे हैं और इनका यहाँ जो एक अधस भाप है, स्वामी चंद्र नो बैटे हुए है, जिवन का लक्ष प्राफ करते हैं, सप् और एक अच्छी दिशा को ले जा रहा है अगर हम अभी देखेंगे वह आर्मी अफिसर क्यों बने एक डिपरिण सर्विस में क्यों गए तो उसके लिए जो मुक्ष ग्रह दो हैं साहाज के प्रतिक हैं दो ग्रह वो हैं शूरिय और मंगल अभी हम देखेंगे शूरिय दसंभ आपको ही उनका दृष्टी है तो सूरिय और मंगल इनको कापी ले इंडिकेट कर रहे हैं कि इन्होंने इंडियन डिपेंट सर्विस में जा सकते हैं बहुत बढ़िया अद्बुद बहुत ही सटीकता से आपने आईयस अफसर बनने के लिए जो एस्टोलोजिकल पैरामिट होते हैं उन पर बात की और आपने उसी तरह आर्मी अफसर के लिए जो मुखे बिंदू रहते हैं उनके पर बहुत अच्छे से चर्चा की एक बहुत ही अच्छे श्रेस्ट वीडियो के लिए एक बार फिट से हिर्दे से अवार्त धन्यवार्त नमस्कार् झाल